अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें और बेल आइक को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले ताकि मेरे हर रेसिपी के रोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चलिए चलते हैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखिए मैं बनाने जा रह इसार मुंआ है मैं खरें डावले, कात लिया हैäche सबस्क्राइब करें इस तरफेलो काटना है ९ल्यंसए मनीः भीश है मैं घपको मुंद्छा कि और रहन वले को लिर्क है मैं आपको इस तरह से बड़े कातना थे लाई ओपक्ते है इसे तरह सारह आवले को चाट लीखे औ इसी तरह से हम सारे आवले काट लेंगे तो देखिए मैंने सारे आवले को काट लिया है चलिया भी से बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए मैंने ये पतीला रे लिया है अमें गैस को अन करूंगी गैस मैंने अन कर दी है गैस को मीडियम फ्लेम में कर देंगे इसके बाद म मैं इसमें 2 टीस्पून ऑईल डाल दिया है अब हम इसे हलका सा गर्म करेंगे तो देखिए ऑईल गरम हो चुका है अब हम इसमें आधा टीस्पून जीरा डालेंगे अब हम किरए लिए आवले लिए थे और हमें इसमें एड टा क्रवभी इसको हम चलाइँंगे अब इसमें अन्य prends अब हम इसमें हरी मिच आड़ करेंगे अध्रक आड़ करेंगे हम इसमें डाल देंगे और इसे अची तरह से मिक्स कर देंगे तो देखिए मैंने इसे मिक्स कर दिया है आप ध्यान रखे इसमें अलुमिनियम की बरतन के यूज बिलकुल भी ना करें नहीं तो बरतन काला पढ़ जाएगा इसलिए मैंने इसमें इस्टिल के पतिले का यूज किया है हम इसे एक से दो मिनट मीडियम फ्लिम में इसे धुमा अब अब हम इसे थंडा कर लिते हैं तो देखिए यह थंडा हो चुका है और मैंने आवले इसलिए हलके से प्राइब किये हैं ताकि इसमें जो कसेला पन रहता है वो निकल जाए इससे फिर आवले का टेस्ट जो है वो अच्छा आता है तो चलिए अब हम इसे एक जार में पीस लेते हैं तो देखिए मेरी चटनी बन करके तयार है अब हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा जीरा पाउडर एट करेंगे और इसमें थोडा सा हम स्वाद अनु सान नमक एट करेंगे मैं नमक बार में आट कर रही हूग आप चाहो तो इसे पीसते समय ही नमक कर देघे अभ शेया है तो देखिए मैने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और मेरी चटनी बन करके तईयार है आप इसे जरूर खायाए अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड कमेंट जरूर करें और अपने अनुभा मेरे साथ शेयर करें मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका पहुत धन्यवाद